आज हम एक एसे मौज़ू पर बात करेंगे जिससे बहुत सारे लोग जो है वो ओविसली इसके इस मरहले से गुजड़ते हैं लेकिन इनको पता नहीं होता एक हमारी कौम में जो बहुत बड़ा अल्मिया कहूंगी या बहुत बड़ा इशू है वो ये भी है कि हम कभी भी डॉक्टर के पास जाते हैं तो उनको ये नहीं बताते हैं कि हमें अलामात क्या हैं हमें लगता है ये जरूरी रही है बलके हम सीधा जाके अपनी बेमारी बताते हैं या हम ये बताते हैं जो हमें लगता है हमारी बेमारी है बहुत कॉमेंली जो मेई प्राक्टर में मैंने देखा है वो ये है कि सीधे साथ पेशिंस आते हैं और वो कहते हैं जी पिते में पत्री है निकाल देए ना वो मुझे ये बताते हैं कि उनको अब क्या हो रहा है, क्या हुआ, किस वज़े से उन्हें इसा रखता है, किसी ने उनकी तश्कीज की के नहीं की, या उन्हें खुद ही ऐसा रखता है, किसी डॉक्टर ने बताया नहीं बताया आज इसी मौज़ों पर बात करेंगे पिते की पत्री जिस तरीके से आप जानते हैं काफी common हो गई है बहुत सारे लोग इसका शिकार होते हैं उनको अगर operation के बारे में बता दिया जाए तो फॉरण से खबरा जाते हैं डर जाते हैं तो क्या operation कराना चाहिए नहीं कराना चाहिए होती क्यों है बचों में क्यों होती है बड़ों में क्यों होती है कुछ लोगों में क्यों जादा होती है निकलवाने के बात क्या क्या complications हो सकती है कौन से तरीके से ऑपरेशन कराना चाहिए क्योंकि अब ऑपरेशन कराने के भी बहुत सारे तरीके आ गए है इसके बारे में मजीद बात करेंगे आज हमारे खासूसी महमान है दॉक्टर सेयद असलम शा कंसल्टन सरजन है प्रिंसिपल रावल मेडिकल कॉलेज असलम एकम सर् अच्छा सर जिसना मैंने कहा कि जो अमूमन पिते की पत्री है वो शायद अब डाइग्नोसिस असान हो गया है इंसिदेंटल फाइंडिंग बहुत जादा होती है लोग किसी और वजह से अल्टरसाउंड कराने जाते है और उसमें पत्री निकल आती है तो वासल मसला भूल क पिते की पत्री पे कॉंसेंट्रेट करते है पिते की पत्री है क्या और ये क्यों हो जाती है देखिए जिगर हमारे जिसम में एक बड़ा एहम ऑर्गन है और जिगर एक सिक्रीशन बनाता है बाइल सफरा जिसको उर्दू में कहते हैं बाइल जो सिक्रीशन है ये जिगर की नालियों के जरीए एक आरगन अलग बना हुआ है पिता जो के जिगर के साथ बिलकुल अटैच है वहां ये बाइल पहुंचता है और वहां ये बाइल पहुंचकर स्टोर होता है और मजीद ये के वो कंसेंट्रेट होता है और कंसेंट्रेट होने के बाद जब उसकी जरूरत म मकतलिफ हार्मोन्स काम कर रहे हैं जब हम भूजा खाते हैं और ये पित्ते के अंदर बायल है ये खास ठोर पर चिकनाई के हादमे में मदद देता है तो जब हम भूजा खाते हैं तो वहां से । आथ के पहले حस debates पूर्यूस रूर्ड्यूस होते हैं तो ये मेकैनिजम है जिसके जरीए ये बाइल बन रहा है, स्टोर हो रहा है, कंसंट्रेट हो रहा है और आगे जब इसकी जरूरत है तो ये जा रहा है अब इस बाहिल के अंदर बाज वकाद कुछ ऐसे प्रॉब्लम आ जाते हैं या बाज वकाद पिते में कुछ ऐसे प्रॉब्लम आ जाते हैं जिसकी जासे ये पिते के अंदर पत्रियां बन जाती हैं ये बाइल के दर जिन मुक्तलिफ केमिकल्स होते हैं जिसमें गॉलेस्ट्राल है जिसमें केल्शियम है जिसमें और भी कॉछ अनासर शामिल है तो वो मिलके एक सॉलिड मैस बना देते हैं आम तो पर तो सारस क्पेP मStar में लिक्वेड होता है लेकिन वो वो सॉलिड मैस में तब्दीर हो जाता है जिसको हम पत्थरी कहते हैं वो कंक्रीशन है वो एक अच्छा असल में लेकिन पत्थर नहीं होते हैं पत्थर की ही तरह है वो मतलब इस तरह नहीं है जैसे बाड़ी पत्थर है लेकिन पत्थर की तरह चोटी जोटी कंकृरिशन हैं, चोटी भी हो सकती हैं, बड़ी भी हो सकती हैं, मुख्तली इक पत्री आए, लेकिन वो जो वाईल है, उसके अंदर कुछ उसकी खुसियत ऐसी हो जाती है, जो पत्री बना लेता है या बाज अकाद पित्ते के इन्फेक् अच्झा हम जो कहते हैं के अक्सर लोग आते हैं लग लग अलामात होती हैं पता कैसे चलता है कि आपको शक कैसे पड़ता है इस इंसान के अंदर जो है ओधते की पेतरी हो सकती है देखिए अभी आपने जिगर किया इंसिडेंटल फाइडिंग इंसिडेंटल फाइडिंग जो है तकरीमन 10% केसिस में हो सकती है इससे ज़्यादा आम तर पर नहीं होती ज़्यादातर मरीज जो है वो दर्द के साथ आते हैं और जिगर की जो और पित्ते की जो लोकेशन है वो दाई तरफ पसलियों के नीचे है आम तोर पर 95% और 99% तक लोग जो है वो राइट साइड के उपर पसलियों के नीचे जहां दर्द होता है उसकी वज़ासे होते हैं चुकर यह हाजमे में भी मदद देता है इसलिए हाजमे की भी अलामाद साथ में शामिल होती हैं इससे पहले के उनको कोई शदीद दर्द हो बाज अकाद दोगों को चिकनाई के हाजमे में मसला आ रहा है उनको बेदे में जलन हो रही है उनको फीने में जलन हो रही है उनको गैस हो रहे हैं, ढकारे आ रही हैं, बाज अकात पुल्टी भी आ जाती है, मतली होती है, यह मुखतली पिसम की आलामात होती है लेकिन जिस मरीज में दर्द आ जाता है, राइट साइट के ओपर, दाएं तरफ पसली हो के नीचे, उसका फौरी तोर पर तश्खीस करना जरूरी है, बहुत कम ऐसा होता है, कि वो दर्द जो है, वो राइट साइट पर ना हो, किसी और जगह हो, लेट साइट पर भी हो सकता ह है, लेकिन राइट साइट जो है, सबसे आसान, सबसे कॉमन, ठीक, आप हमारी प्रोग्राम का हिसा बन सकते हैं, आप हमें कॉल कर सकते हैं, 0514865653, 0514865654, पर पे इसके साथ वक्त वाजार एक ब्रेक का हम ब्रेक से वापस आते हैं, तो रॉप साब से मजीद सवाल चाहिए शाह है, हमाने साथ एक ओलर भी है, हलो इसल लगाएकभ, जी वालिकुसलाम जी, जी कॉनर कहां से बात केरे हैं, जी मैं अजीद रिमान बूरा हम जी स्कामाबाद से, प्ली सवाल पूछेगा, जी चाहिए बतायें कि हमें कौन-कौन के दातवीर अश्यार करने पे पार प्रेंग वोग्षाइं थिता निकल अगाया तो इसके बाद उनका भॉठापा बोल जयदा हो गया ठीक है ठीक थीक थैंक यू सो मच अच्छा इंग सबसे पहले हमें शुरू ही सी से करना चाहिए था कि क्या कैसी एथियाती ततबीर हैं जो हम कर सकते हैं जिसे ना हो देखिए जैसे मैंने आपको बताया था कि ये रिबाइल है ये चिकनाई के हाजमे में मदद देता है तो चिकनी चीशिए है वो खाने से पित्टे के पर जोर पर दается और खुशुसर अगर पिता खराब हो जाए तो वो अपना काम उस तरह नहीं कर सकता है इस तरह कि उस तरह वो सुकरता नहीं है उस तरह उसकी वो पावर नहीं होती। जब पित्तने पें पत्री होजाए तो इस में वो सलाहिए बाकी नहीं रहती। कि वो गज़ा के हाजमे में उस तरह मदद दे नॉन फंक्शनिंग अगाल ब्लेडर भी हम इसको कह सकते हैं कि वो काम सही नहीं का रहा है तो ये जो चिकनी चीजें हैं इसकी वज़ा से उसके उपर जोर पड़ा है अगर आप गज़ा में चिकनाई की मिगदार एक खास हथ से आगे ना बढ़ने दे इसी तरह आप गज़ा अगर बहुत ज़्यादा मिगदार में नहीं ले रहे हैं उसकी वज़ा से भी आप जाहर जोर पड़ता है आपके में तो जब आप एक औरगन के ओपर ज़्यादा प्रेशर डाल रहे हैं तो वो आहिस्ता इस्ता उसके अंदर लेकिन बेसिकली कंसेंट्रेशन और भी है इसके अंदर कोई एक फैक्टर नहीं है उसमें बहुत से लोग अबिस सिटी भी उसमें एक फैक्टर हो जाता है उसमें कुछ फी़ में ज Efendimiz है उसमें कुछ ज़रा एक घास उमर से जाके C40 साल की बाद घ्माने नए उसे पहले भी हो सकता है यह नहीं कि 20 साल में हो सकता है तीस साल में हो हो सकता है लेकिन यह कि उहना पक्रat आः को यह हरति कीमी बाद नहीं कि इसी बीजन से होगा इंपोर्टन जाद है कि हम अपनी डाइट पे जादा देहार लें आप उस अपनी डाइट पर एक्सरसाइस के उपर आप उस खा रहे हैं उसको हजम भी करें और यह नहीं है कि जी उसको पर तो पर अप्र प्र नहीं है हमार से ते कॉलर है हला असलाम लेकर वालेकर स्लाम जी स्यालपॉर्ट से बात का रहा हुँ शाहर जी प्ली सवाल पुछेगा जी स्वाल यह है कि पित्ते में जो पॉलिक होती है जी पॉलिक का है पॉलिक मुखतलिफ चीज़ है स्टोन से पॉलिक जो है वो पित्ते की जो वाल है जो उसकी जो जो पित्ते की जो वाल है जो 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 ज प्रमाद इस तरह किया सकती हैं जिसमें पित्टा जाहिरे काम अगर सही नहीं कर रहा तो आलामात तो तक्रीबन वही आ जाती हैं लेकिन पॉलिप की तश्खीस और इस्टोन की तश्खीस के अंदर जो गरीखें हैं मुखटलेफ तश्खीस के उसमें दराम इंगास तरह पर देखना पड़ता है कि ये पॉलिप ही है और पॉलिप की वज़ा से भी पित्टे का फंक्शन मो तासिर हो सकता है और पॉलिप भी बाद खतरनाग थाभी तो ऐसी सूरत में जब उसका फंक्शन काम नहीं करे जब वो काम साहीं नहीं करे तो फिर उसको निकल वारे हैं different surgeons की बहुत different concepts हैं, इसके उपर different बातें बताई जाती हैं, खुद लोग नहीं निकलवाना चाहते हैं, कितना जरूरी है उसको निकलवाना और किस stage पे निकलवाना चाहिए? देखिए जब पत्टे में पत्री की तशखीस हो गई इसका मतलब यह है कि पत्ते के अंदर मस्ला हैं और अब अगर आप उपको वो फाइदा तो नहीं पहुंचा रहा आपको नक्सान पहुंचा सकते हैं, पत्ते में पत्री होने के वज़imana चाहिए बहुत से नक्साना थों स तो अब उन पेचीदियों का इंतिजार करना कोई मनासिबात तो नहीं है तो एक जब पिता आपको उस तरह गिजा के हाजमे में मदद नहीं दे रहा है आपको बार बार दर्द दे रहा है नुकसान दे रहा है गिजा के हाजमे में मदद नहीं दे रहा है और आपकी कॉलिटी of life खराब हो रही है तो यी quality of life is very very important बहुत जरूरी है कि आप यी quality of life रची हो आप कहीं दावतों में उस तरह नहीं जा सकते हैं आप कहीं अचानक आपको दर्द हो जाए फिर आपको फोरन डाक्टर से रुजू करना पड़ जाए तो ये जब पिते में पत्री की तख्षीस हो जाए चाहे वो बड़ी है चाहे वो छोटी है बाद लोग सोबचते हैं कि अभी तो पिते की पत्री चोटी है जरा इसको और बड़ा होने का इनतजार करने दे तो ये कोई मनासिब लोग दस-दस साल बाद पिते में पत्री रखे रहते हैं कि जी वो ये ज्यादा अर्शा रखने से एवन कैंसर तक जराम ले सकता है लेकिन उससे पहले और जैसे शदीद इंफेक्शन हो सकते हैं पैंकरेटाइटिस हो सकता है जांडिस हो सकता है जिगर खराब हो जाता है और पिते के अंदर बाद बाद पस बन जाती है खुसूसर डायवटिक पेशन्स में तो और ज़्यादा उससा देए सकता है जैसे बस तश्कीस हो तो निकलवा लेना शाहिए पिता बाद बाद फट भी सकता है रेर केसिस के अंदर तो ये मुक्तलिफ पसंती कब होगी ये तो को नहीं बता सकता लेकिन ये के पेशीदगी का इंतजार तो नहीं करना चाहिए जब एक बार आपको एक बार अलामत आ गई जैसे आपने का था इंसीडेंटल फाइंडिंग कि जी वैसी एक सरे कराया अल्टरसाउंड कराया पितने में पत्री आ गई लग पता सेले हैं और इसके अपने क्राइटिरियां है कि पेशोयन लायबटी कायब आहे स्टों लाइप एक सपेंसिंशेंसी ज्यादा है क्वालिटी अफ लाइफ अप लायफ खराब दे गए कि वह आपको एग साल में डीर साल में कॉम्प्लिकेशन तेदे गहunku कैद कि आदा तो पर दूम पर राखाना पड़ा है उसको निकलवाने कभी कर दोग हो कही नगए जयादा मसलें थिर को आप पुझे अठार हैं कि अगरा आएका अनुक्ता वारिंग जाता है फॉच्टा थी जी प्ली सुखेगा उच्झार गार्शव पुचेगा फटार है मैं तो नहीं है इसके लावा भी आपने कोई टेस्ट करवाएं इसके लावा भी आपने कोई टेस्ट करवाएं इसके लावा भी आपने कोई बिमारी बिताई जाएं तो फिर डॉक्टर अपनी तरफ से भी कुछ बिना के बता देते हैं मेदे की सोजेश या मेदे के जो प्राबलम है वो एंडोस्कोपी से पता चलते हैं वो अल्टरसाउंड से पता नहीं चलते हैं अल्टरसाउंड में पत्री का तश्खीस हो सकती है असानी से अगर अल्टरसाउंड में पत्री है तो फिर उसका इलाज कराना चाहिए अगर आप को इस खिसम भी शिकायत है तो बाद अकाद हम और गॉल बेडर का फंक्शन देखने के लिए अलग टेस्ट करा सकते हैं यह जो अल्टर साउंड है यह गॉल बेडर के अंदर से यह अनाटमी बता रहा है उसकी साफ बता रहा है वहाँ पथरी है मौझूद है नहीं है लेकिन उसका फंक्शन नहीं बता रहा है फंक्शन देखने के लिए हम एक हाईडाइस कैन एक टेस्ट होता है वो बता कर स्पेशल रेडियो आईसो टोब सकैन के जरीए वो टेस्ट किया जाता है उससे पता चल जाता है कि पिते का function कितना अच्छा है तो अगर पिते का function कम है तो उस तूरत में भी हमें बाद और वकाद पिता निकालना परता है ठीक हमारे साथ एक और कॉलर है हले असलामलेक। वालिकूम असलाम। जी को और कहां से बात करी है। मैं नसीमी जाग बात करी हूं कि आरकोटे। अचा मैडम प्लीज अपनी टीवी की आवाज मुट कर दीजेगा। हलो.. मैंने अपनी ममा के बारे में पूछना है मेरी ममा को ना पिक्ते में तीन पत्री आया है दो छोटी है और एक बड़ी है और उनको पें भी नहीं होती और उनको साथ में शूगर है तो इसके लिए पूछना था कि तही हत्रे के बार तो नहीं है और साथ मैं उसके लिए पूछना है तक किस के लिए क्या सूटे बड़ा है ठीक है तैंक यू सो मज़ ये एक बहुत कॉमन सवाल है डाइबिटिक पेशिंट्स में कॉम्प्लिकेशन का पेशीदगी होने का चांड ज्यादा बढ़ जाता है और तीन पत्रियां है एक बड़ी है दो छोटी है जो बड़ी पत्री है उसके अपने नुकसान आता सकते हैं वो पित्ते की डक्ट ब्लॉक कर सकती है पित्ते में इंफेक्शन ज्यादा कर सकती है पस बन सकती है तो पस के बिलकल वो थैली पस की बन जाती है बाद उकार एमपाईमा हम उसको कहते हैं और जो छोटी पत्री है वो अगर आगे चली जाए पित्ते की नाली में तो वो ब्लॉक करके जॉन्डिस कर सकती है तो ये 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 दुनों बातें नुकसान दे हैं और बजाहर अगर उनको पित्ते में तीन पत्रियां जैसे आप बता आपरेशन है 24 घंटे में मरीज फारिग हो जाता है अज़र अज़र जाए जो अपरेशन है दो तरह के होते हैं एक बड़ा चीरा दे के आप पूरा निकालने जिसको ओपन हम कहते हैं कुलेसिस्टेक्टमी और एक लेपरोस्कोपी के जरिए जो आम जबान में लोग उसको अब्डामन के अंदर डाल देते हैं और मॉनिटर के ओपर देख के हम सज़री कर रहे होते हैं जबके ओपन सज़री के अंदर हम डायरेक्ट देख के सज़री कर रहे होते हैं ओपन सज़री में ज़रा थोड़ा इंसीन ज़्यादा बड़ा लगाना पड़ता है निशान मुरीज बहुत जल्दी रिकवर कर जाता है, मुरीज को जल्दी घर भेज दिया जाता है, जल्दी वापस काम पर जा सकता है, खासतार पर वरकिंग लेडिस के लेडिस में चुके गॉल्प गॉल्स टोन्स कामन है, तो वो वापस जल्दी काम पर जा सकती है, घर की जम्मेदा दुनिया ने उसको accept कर लिया उसमें से एक laparoscopic surgery है कि सिर्फ चंद साल के अंदर पूरी दुनिया में फैल गए और बड़ी जल्दी ही लोगों ने इसको accept कर लिया और इसके फवाइद इतने थे लेकिन उसमें यह है कि आपको सेक्रिपमेंट अच्छा हो, surgeon trained हो, well experienced हो, तो बह standard day care surgery जिसमें 24 घंडे के अंदर मरीज घर चला जाता है, ठीक है, रोग साब हमाई साथ एक call है, hello, assalamualaikum, hello, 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 Mrs. Salim, hello, I think call drop okay, हमाई सार, पहले किसी ने सवाल किया था, obesity के बारे में, Sir, हम इसके बारे में जवाब लेते हैं, लेकिन एक ब्रेक का वक्त हुआ जा रहा है, ब्रेक से वापस आते हैं, तो रोग साब से, obesity के बारे में भी पूछते हैं, हमारे साथ रहेगे का, Welcome back, जी हम बात के रहें, पिते की पत्री के हवाले से आप हमारे प्रोग्राम के हिसा बन सकने, आप हमेरे कॉल कर सकते हैं, 0514-865653 पे 0514-865654 पे हमारे साथ एक कॉलर है, Hello, Assalamualaikum, वालेकूं, Assalam, जी को और खाहां से बात कह रहे हैं, जी मैं इजाद बोरू हूं, चैसलाबाद के, प्री सवाल पुछेगा, जी मेरी मदर है, उनका प्रेशन होगा थे गरीबन एक साल पहले, तो बड़ा प्रेशन होगा है, एक साल पहले पिते की वस्तिका, तो उनकी पेन बोरू हूं, जी काम थोड़ा वह करती है, चलतीए, पेन नहीं जा रही है, बता ती नहीं है, चैसी जी पात करें बनाधिन के पढ़ा प्रेशन पाता थे ? आए, जी को पहले हैं उनको पिते की पत्री वाला पैन होता थे आए उसी चाह पर हूं? गुष है लेकर इसको आप लेजर कहते है है लेपरोसकोपिक कराया था या ओपन सजर्डरि या उपन करवालyas करती है। झालते हैं उसके तरद मुझेजिदाके के अब रेक्स सेंट न्हों लो हो सकता है कि उनको नर्ज कटने के विजा से वहां कोटेनियस नर्ज होती है दो तीन नर्ज होती है अगर वो डामेज हो तो उसके विजा से दर्द रहता है बाकी अगर पिता सही निकला हुआ है तो फिर वो उसकी विजा से पिते की विजा से वो दर्द नहीं होगा अगर उन के लिए आपको दर्द की दवाई ले और मैं नहीं समझता कि ये पित्ते की आपरिशन की वजा से उनको ये दर्द हो रहे हैं आज कल तो लेपरोस्कोपिक जदा कराया जाता है तो इसलिए उसमें दर्द का चांड बहुत कम होता है और फिर ये भी आप देख लिए कि वहां ह यह हिलो को इसलिए दुड़ा खालप हो वा appel की दो है यहिए वाज वाज जड़ा जो काथ थे बड़ जुग अच्पत्र बात करें जा कि वजा झान रट वाजी करवटा बडलने से बिद खातной अधर लिका शक्रवर्एकिया में दोनी जा वर cris वर के यह अधर में आपấका आज गंटे बगएर खाए पिए हो अगर आपका पिता मुकमल तौर पर डिस्टेंडिड नहीं है फुलावा नहीं है उसमें फुल बाहिल मौजूद नहीं है तो फिर तश्खीस करना स्टून का जरा मुश्किल हो जाता है तो कमस कम 12 गंटे 14 गंटे बगएर खाए पिए रहने के नहीं बाद फिर जो दोबारह से लट्रसंट कराई ये किसी ऑच्छीय अच्छी हुल्टा सॉंट करनेλάut जे फिर उसको पत्तर चलेगा जरह उस्पे पत्री है कर नहीं है यह सघए शक की बनियार जो यहे को बात नहीं में पर एक त्सकी सुskyत को सब्ढ सर्डल कराया सकत तो मैंने एंडिस्टोपी करवाया तो उसमें बिल्लकु क्लेर है उसमें कुछ भी नहीं है तो फिर मैंने अपना प्लेट CPSR, LFC, HVLORI, RFC, लिपर्ट पुर्फायल, BC, HVDBC, वेड़र में साय टेस्ट रहाए यह क्मिली तो और अक्तिपरो़ािश पोटे गाल उसमेर में कि गालो जाएएएवाद पुर्लकु कुसल कि प्लिटों जाएईड है को इसासे है पाइसिटेर मेर को már नार्मथा देस्टेव कि बिल्मएडर को स्थेटी हुआ साधि ओ इंतरे एपल्फी की तो मैंने वो दो दिन खाया वाके मुझे जाइन पें स्टार्ट होगी थी मैंने उसको बंद कर दिया था ठीक है तो मैं डर्साफ तो यह मश्यरा करना जा रहा हुँ कि मुझे कोई ऐसी जाएट बता दें कि जिसके तुरू मैं अपने आपको रिकवर कर तो तो मैं अपने अपने वो कर वाया है अपने अपने वो कर वाया है अल्ट्रासॉक्त ठीक है तो मैंने अभी यह जेस्ट करना था कि मैं लेपोस्कोपिक करवाँ या काट वाला परिशन करवाँ यह कौन सा ठीक रहता है ठीक आप हमारे साथ रहें कि हम अभी इसी के बारे में बात करने लगें अच्छा काश्रिफ साथ अगर बुरा रवान है तो मेरी गुजारश हमारी OPD में जरूर आके बैठ जाएं अक्सर हम लोगों को बहुत बाते नहीं बता सकते तो वो बता सकें एक बात बड़ी जुरूरी है कि अल्ट्रसाउंड के पर मेदे की सोजिश नहीं उस तरह आती है एंडिस्कोपी पर आती है एच पहले राई का टेस्ट वो लोग कराएं और यह जो ओपन और लेपरोस्कोपी का है यह कहानी दरब पुरानी काफी अर्से से चल रही है आजकर लेपरोस्कोपी बहुत सेफ है बहुत सारे सर्जेंस लेपरोस्कोपी कर रहे हैं अच्छी एक्विपमेंट बहुत हाई डेफिनेशन कैमरा अच्छे रेजिशन वाली कैमरा है अच्छी आप ब्रेक में उसकी भी बात करे रहे थे है एसाई एलस की यह अब यह नई टेक्नालोजी है सिल्स जिसको कहते हैं सिंगल इंसी एन लेपरोस्कोपी के उपर जो आम ट्रेडिशनल लेपरोस्कोपी सजजडी उसमें एक कैमरा डाला जाता है आम तोर पर नाफ के और दो छोटे छोटे एंसी एन होते हैं साइड के अपर उन से हम देखकर ऍते हैं कर सकते हैं बाद लोगोंको यह चार इन सीन के बजाए बाद तीन से भी कर लेते तो यह तीन यह चार यह बैंने तो जी एक ही इंसियर होने चाहिए तो खाली नाफ के पास एक इंसियर लगा कि special equipment डालके special instruments के साथ वो single इंसियर से भी कर रहा जाता है लेकिन वो advanced form है उसमें और जो traditional laparoscopic surgery उसमें कोई फर्क नहीं है टेकनीक वही है तकरीबान सिर्फ यह कट जो है वो एक जगा लगा जाता है थोड़ा सा बड़ा होता है दूसरे इंसियर से लेकिन यह के laparoscopic surgery बहुत safe है आजकल अच्छी जगा से हो रहा है train surgeon है कोई मसला नहीं है तो कट वाले surgery से यह है कि जड़ा सा इंसियर बड़ा होता है पेन ज़्यादा होता है recovery slow होती है complication का rate जैसे हरनिया का rate ज़्यादा है एंसियर हरनिया का cut बड़े cut के अंदर छोटे में जड़ा कम है बहुत कम है बहुत कम है बलके तकरीमन ना होने की बराबर है तो यह जरूर खास तरपर बात देख लिए लेकिन एक बात तैय जो है वो यह कि अगर आपके पित्ते में पत्री है तो आप निकल वाना है पेचीदगी का इंतजार ना करें और अपनी quality of life खराब ना करें ठीक हमारे सथी caller है असलाम लेकम अच्छा अब को अलवालेकम असलाम जी जी हलाओ पूछिए तो उसमें मुझे जूल पर लॉस्ट जाना वो पारिस भागी है आपकी आवास समझ नहीं आ रही आप थोड़ा शायद सिगनल सही नहीं आ रहे अच्छा कॉल हमारी ड्रॉप हो गई है जी डॉक्टर अब अक्सर अमूमन ये देखा जाता है कि एक दफ़ा पिता निकल वा दिया उसके बाद दोबारा उसी किसम का दर्द महसूस होता है आंकों का पीरा पल्म परना शुरू हो जाता है पेशिंट जानरे सोना शुरू हो जाता है उसकी क्या वज़ा है और इस सिनारियों में क्या करना चाहिए है ये बिल्कुल बختलिफ बात हो गई कि अगर पित्ते के अं यह सरजरी से पहले सिलिफ हो गया या सरजरी के दोरान हुआ है या सरजरी के दोरान पिते की नाली डैमेज हो गही है तो फिर वो उसको हम common while dealt कहते हैं जो जिगर से नाली आ रही है जिसके अंदर से पिते की सीक्रेशन भी उसी में जा रही है अगर वो डेमेज हो गई तो फिर वो बिलकुल मुक्तलिफ उसका ट्रीटमेंट है और उस दूरत में आपको ERCP करानी परती है जो कि स्पेशल टेस्ट है एंडोस्कोपिक, रेट्रोग्रेट, कॉलंजेपन, क्राटिग्राफी जो एंडोस्कोप के जरीए हम डाई डालके जहां पर यह पर नाली खुलती है आथ के अंदर वहां से हम डाई डालके उसको आउटलाइन करते हैं सारे बिलियरी ट्री को, सारी बाइल डक्स को और उसका और उसका और उसका पता चलता है कि कहीं पर कोई ब्लॉकिश तो नहीं है, कहीं कोई स्टोन तो नहीं पढ़ावा, अगर कोई स्टोन पढ़ावा है तो फिर हम उस स्टोन को निकाल लेते हैं, उसी डाली को जा एंड है, उसको थोड़ा सा डाईलेट करके और वो स्टोन को एक स्पेशल बास्केट के जरीए हम निकाल लेते हैं और अगर वहां कोई खुदाना करे कोई डेमेज होगी है या डक्ट तो फिर वो उसकी रिपेयर करना पड़ती है अच्छा सिद्समाइब पस टाइम बहुत कम है एक छोटा सा सवाल ये पूछना होंगी कि अमूमन जो है वो कोई भी बेमारी होती है तो हमारे मुल्क पे सबसे पहले घर की रेमेडीज बताई जाती है होम रेमेडीज बताई जाती है खर्बूजा खाएं बहुत जादा लीमूगा पानी पीएं उससे नहीं होगा कितना फाइदा होते है और कितनी एफेक्टिव है होम रेमेडीज इस सिनारियो में जब पिते में पसरी डाइगनोज हो गई है तो यह होम रेमेडीज फाइद नहीं काम करें हमारा टेक हो मैसेज है आप निकल वादें एक बात जो जो जरूरी है बताने हैं बाद लोगों ने पूछा है कब निकल वाएं तो अगर यह एक्यूट अटेक में पिशन्ट आता है तो फस्ट ट्वंटी फॉर फॉर्टी एट आर्स के अंदर निकाल दें तो बेहतर है इस फस्ट अटेक के अंदर निकाल देंगे तो 24 गंटे में अर्तारीश गंटे में बहुत ही जदा हो गया बहतर गंटे में बेहतर होता है कि अगर 40 गंटे के अंदर तर उसको निकलवारी जाए जो कि लबलबे का infection हो सकता है जैसे मैंने का जिगर खराब हो सकता है जान्डिस हो सकता है इसी लबलबे के ज़ो infection है इसको Pen feveritis कहते हैं ये बाज उकर ख़तरनाग भी हो सकता है तो ऐसी complications से बचना चाही है जब हो कोई छोटी सी पत्री लोग इंतजार करने अभी 2, 3 mm की पत्री है वो अगर आगे चली गई किसी वर कांटेक्ट के तसके बाइब जा सकता है तो पन्किर्टाइटीस बाद अकट फैठल भी हो सकता है लेकिन पन्किर्टाइटीस पे अगली सज़ड़ी कराना बेहतर रहता है ठीक है जितनी जल्दी हो सेके थांक यू सो मच डॉक्टर साथ बहुत अच्छा लगा बहुत सारे मजीद सवाल थे लेकिन क्योंके वक्त कम था वो हो नहीं सेके पोस्ट आप केर के बारे में मैं आपसे जाना चाहे थी लेकिन इंशारा हम दुबारा आपके साथ एक और शो क लिए है आप नहीं जाएंगे तो वो क्या करें के बिचारे हमारे साथ रहे एक आगले हपते फिर हाजर होंगे एक नए मौजू के साथ अला हाफिस TV सारे रह हमारे